तो जैसा कि तुम लोगों को पता ही होगा Indian bike driving 3D game में न्यू अपडेट्स तो आते ही रहते हैं। बट ये वाला अपडेट सच में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि पर्सनली मुझे भी ये वाला अपडेट काफी ज्यादा मजेदार लगा। एंड मैं तो भाई जब से ये अपडेट लाइव हुआ है तब से इसके फीचर्स यूज कर ही जा रहा हूँ। तो मैं तुम लोगों के साथ भी ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। तो अगर तुम लोग एक्साइटेड हो तो इस वीडियो को पूरी एंड तक ही देखना। एंड चलो सीधा ही स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो मैं आ चुका हूँ इस समय अपने गेम के अंदर एंड हम लोग स्पॉन हो चुके हैं अपने घर के अंदर एज ऑलवेज। बट सीधा ही हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं। एंड सबसे पहली चीज एंड आसानी से जो हम लोग को देखने को मिल सकती है वो है ये पुलिस स्टेशन, क्योंकि ये हमारे घर के जस्ट पास में ही है। एंड इस अपडेट में हम लोग को यहाँ पे काफी सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। तो चलो सीधा ही सबसे पहले तो वहीं जाता हूँ मैं अपने इस कार को यूज करके। तो फटाफट से हम लोग इसके अंदर बैठते हैं एंड इसे अपने घर के बाहर निकालते हैं। तो वैसे तो ये पुलिस स्टेशन यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, जस्ट हम लोग को एक टर्न लेना है एंड सीधा ही हम लोग पुलिस स्टेशन के सामने होंगे। ओके तो हम लोग बस पहुंचने ही वाले हैं एंड अब यहाँ से अपनी कार को अंदर लेके जाते हैं। तो ओके तो हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच ही चुके हैं इस पुलिस स्टेशन में। तो सबसे पहली चीज जो तुम लोग यहाँ पे नोटिस करोगे वो है कि इस पुलिस स्टेशन में हम लोग को अब पुलिस स्टेशन के बाहर कुछ पुलिस वाले भी देखने को मिल जाते हैं as a security guard. And हाँ, तुम लोग इतने धक्का वक्का या फिर के सामने खड़े हो जाए भाई ये लोग लिटरली बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करते हैं अनटिल एंड अनलेस हम लोग इनको हार्म करें या फिर इन्हें किसी वेपन से शूट करें, क्योंकि जैसे ही अगर हम ये करते हैं वैसे ही भाई ये पूरी टीम हमारे पीछे लग जाएगी। अगर हमने अनलिमिटेड हेल्थ का चीट कोड नहीं डाला होगा तो भाई ये हम लोगों को मार के ही मानेंगे। बट एनीवे इस बात को इग्नोर करते हैं। बट एनीवे सीधा ही चलते हैं इसके अंदर। तो अब हम लोगों को रिसेप्शन पे भी कुछ पुलिस वाले देखने को मिल जाते हैं एंड इसी के साथ हम लोगों को कुछ एनपीसी साइड में भी बैठे हुए मिल जा रहे हैं। एंड सबसे बढ़िया चीज जो इस अपडेट में हम लोगों को डिफरेंट देखने को मिलती है वो है कि अब हम लोग सेकंड फ्लोर पे जा सकते हैं। पहले यहाँ पे एक वॉल थी इस अपडेट से पहले वाले अपडेट में, इसकी वजह से हम लोग इसके ऊपर नहीं जा पाते थे, बट फाइनली वो चीज हटा दी गई है। अब हम लोग इसके ऊपर भी जा सकते हैं एंड अभी हम लोग इसके ऊपर जाने भी वाले हैं। बट उसी के साइड में तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो हम लोग को यहाँ पे एक एनपीसी जेल के अंदर भी देखने को मिल जाता है, जो कि ऑब्वियसली अपने किसी क्राइम की वजह से इसके अंदर है। एंड ये हम लोग को नेक्स्ट अपडेट तक यहीं पे देखने को मिलने वाला है। तो हो सकता है उसके बाद भी ये इसी में रह जाए। बट एनीवे अब हम लोग चलते हैं इसके ऊपर वाले फ्लोर पे, जो कि फाइनली अच्छा है, अब ओपन हो चुका है, क्योंकि पहले हम लोग यहाँ पे नहीं आ पाते थे। तो ओके तो हमें यहाँ पे ऊपर आ चुका हूँ एंड तुम लोग यहाँ पे इसका सेकंड फ्लोर भी देख सकते हो। हम लोग को यहाँ पे सिटी काफी दूर तक की देखने को मिल जा रही है, क्योंकि ये काफी ज्यादा ऊंचाई पे है एंड और तो कुछ ज्यादा इसमें चेंजेस हम लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है। तो चलो यहाँ से बाहर चलते हैं एंड अब बात करते हैं कि आखिर और क्या हम लोग को इस न्यू वाले अपडेट में चेंज देखने को मिल जाता है। जो सेकंड अपडेट हम लोग को देखने को मिलता है वो है Thar से रिलेटेड, यानी कि तुम लोगों को पता ही होगा अगर हम लोग यहाँ पे डायल करते हैं 9090 तो फिर हमारे सामने हमारी फेवरेट मॉडिफाइड Thar स्पॉन हो जाती है। बट तुम में से काफी ज्यादा लोगों की डिमांड थी कि भाई ओल्ड Thar को रिमूव क्यों किया गया, इसी को देखते हुए इस अपडेट में उसको भी ऐड कर दिया गया है। यानी कि अगर तुम लोग यहाँ पे डायल करते हो 9191 तो फिर तुम्हारे सामने आ जाएगी तुम लोगों की फेवरेट अनमोडिफाइड Thar, जो कि मैंने यहाँ पे स्पॉन करवा ली है। लेकिन इन Thar के ड्राइविंग एक्सपीरियंस में हम लोगों को कोई भी बहुत बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलता है, यानी कि तुम लोग इनमें से कोई भी Thar के साथ गेम प्ले करो तुम लोगों को सिमिलर सा ही एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। लेकिन हाँ दोनों ही काफी बढ़िया है। मैं तुम लोगों को यहाँ पे दोनों ही एक एक बार ड्राइव करके दिखा रहा हूँ एंड तुम लोगों की इतनी ज्यादा डिमांड थी इसीलिए अब एक ही टाइम पे एक ही अपडेट में हम लोग को एक साथ ये दोनों ही Thar देखने को मिल जा रही है।
तो
ये एक बहुत बड़ा चेंज हम लोग को इस वाले अपडेट में देखने को मिल जा रहा है। एंड इसी के साथ और जो अपडेट हम लोग को देखने को मिलता है वो है हमारे पेट डॉग में। अगर तुम लोग यहाँ पे डायल करते हो सिक्स हंड्रेड तो फिर हमारे सामने पेट डॉग स्पॉन हो जाता है। I know ये अपडेट हम लोग के गेम में पहले से एग्जिस्ट कर रहा था। हेयर मी आउट, मैं यहाँ पे इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तुम लोगों को कुछ और बता रहा हूँ। यानी कि अगर तुम लोग इसके पास जाते हो एंड इस वाले बटन पे क्लिक करते हो तो फिर तुम लोग देख सकते हो हमारा कैरेक्टर लिटरली हमारे डॉग के ऊपर बैठ चुका है एंड तुम लोग इसकी राइड भी कर सकते हो।
हो
इस अपडेट के पहले तक तो हम लोग सिर्फ एक डायनासोर एंड अपने Horse की राइड कर पाते थे, बट अब हम लोग लिटरली अपने डॉग की भी राइड कर पा रहे हैं।
तो
ये इस अपडेट की काफी खास बात है। लेकिन हाँ, तुम लोगों को आखिर ये अपडेट कैसा लग रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। एंड मैं इस डॉग की राइड करते हुए कैसा लग रहा हूँ यही बताना। हाँ, इस वाले अपडेट में हम लोगों को ये भी देखने को मिल जा रहा है, अगर तुम लोग कंफर्टेबल हो तो तुम लोग इसकी राइड कर सकते हो, अदरवाइज मैं तो अभी उतर रहा हूँ। बट हाँ, इस वाले अपडेट में तुम लोग ये भी कर सकते हो, जैसे हम लोग Horse एंड डायनासोर पे बैठते हैं वैसे ही अब तुम लोग हमारे डॉग पे भी बैठ सकते हो। बट एनीवे, चलो अब हम लोग देख लेते हैं दूसरे अपडेट्स को, जो कि सच में मुझे इस अपडेट की हाईलाइट लगी है, क्योंकि मैं तो बहुत ज्यादा खुश हूँ भाई इस चीज की ऐड होने से।
एंड
हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बोट के अपडेट की, यानी कि इस वाले अपडेट में हम लोगों को बोट भी देखने को मिल जा रहा है। एंड इसके कोड की बात करा जाए तो वो है 3001, यानी कि 3001। एंड ये डायल करते ही हम लोगों के सामने हमारी बोट भी स्पॉन हो जा रही है। एंड इसके ऊपर सिंपली तुम लोग एंटर का बटन दबा के पूरे ओशियन में इसे चला सकते हो। एंड मजे की बात तो ये है कि तुम लोग इस बड़े से ओशियन में चाहे कैसे भी बोट चलाओ, तुम लोगों की बोट पलटने नहीं वाली। एंड मैं ये कैसे बोल पा रहा हूँ, क्योंकि मैंने सच में काफी वियर्ड वियर्ड तरीके से इस ओशियन में अपनी बोट को चलाया है एंड मुझे कोई भी इश्यू फेस करने को नहीं मिला है। तो इसलिए ये अपडेट सच में काफी सही तरीके से किया गया है।
तो
इसलिए ये अपडेट तो मुझे सच में काफी ज्यादा बढ़िया लगा।
एंड
मुझे तो इसका अपडेट सच में काफी ज्यादा पसंद आया, क्योंकि मैंने खुद इसे काफी टाइम तक ड्राइव किया है। And Indians bike driving three game में इस अपडेट से पहले पानी में चलने वाला कोई भी व्हीकल नहीं था, इसलिए इसके आने के बाद इस गेम के प्लेयर्स काफी ज्यादा खुश हुए हैं। लेकिन सिर्फ यही नहीं, इस वाले अपडेट में तो तुम लोगों को कुछ डायनासोर्स के भी अपडेट देखने को मिल जाते हैं। अगर तुम लोग यहाँ पे डायल करते हो 50 तो फिर तुम्हारे सामने एक डायनासोर स्पॉन हो जाएगा। एंड अगर तुम लोग यहाँ पे डायल करते हो 51 तो फिर तुम्हारे सामने T-rex डायनासोर स्पॉन हो जाएगा।
बट
तो वहीं अगर तुम लोग यहाँ पे डायल कर देते हो 52 तो फिर मेरा फेवरेट Spino डायनासोर स्पॉन हो जाएगा, जो कि लिटरली मेरा पर्सनल फेवरेट है। एंड आखिर वो क्यों, मैं तुम लोगों को थोड़ी देर में बताता हूँ। बट अगर तुम लोग यहाँ पे डायल करते हो 53 तो फिर तुम्हारा Brachiosaurus भी स्पॉन हो जाएगा।
सामने
होप सो कि मैं इसका नाम सही से ले रहा हूँ। लेकिन हाँ, जैसे कि अभी मैंने तुम लोगों को बताया था स्पिनोसॉरस मेरा फेवरेट है। एंड आखिर वो क्यों, अब मैं तुम लोगों को वो भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो वो इसलिए क्योंकि इस अपडेट में हम लोगों को एक और न्यू चीज देखने को मिलती है, जो कि है अटैक लॉक का अपडेट। एंड उसको यूज करने के लिए सिंपली तुम लोगों को आरजीएस टूल में जाना है एंड यहाँ पे लिखना है अटैक एंड एक्टिवेट करना है इसको। एंड जैसे ही तुम लोग ये करते हो, तुम लोग अब अगर किसी भी एनपीसी को वेपन से मार के लॉक कर देते हो, जैसा कि अभी मैं तुम लोगों को करके दिखाता हूँ।
तो
सिंपली मैंने यहाँ पे अपनी एक कोई भी वेपन ले ली है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये ऑटो गन। एंड जैसे ही अब मैं यहाँ पे किसी भी एनपीसी पे रख के उसे शूट करता हूँ एंड मैंने फायर किया, तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो साइड में लिख के आ चुका है कि हमारा एम लॉक हो चुका है।
एंड
अब हमारा डायनासोर आराम से चल के जाएगा एंड उसे खा जाएगा, यानी कि तो फिर तुम्हारे बिहाफ हमारा Spino डायनासोर जाएगा एंड उसे वहीं पे मार देगा, जो कि सच में काफ़ी ज़्यादा ऑसम अपडेट है।
यानी कि पे
एंड ये चीज़ literally Indians bike driving 3D game के किसी भी प्लेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड सा अपडेट है। एंड ये अपडेट काफ़ी सारे लोगों को पसंद भी आ रहा है। तो अगर तुमने अभी तक इस गेम को अपडेट नहीं किया तो फटाफट से अभी क्या अभी जाके अपडेट करो एंड इन सारी चीज़ों को टेस्ट करो। एंड हाँ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी मत भूलना। कि आखिर तुम लोगों को ये न्यू वाला अपडेट सच में कैसा लगा? एंड आखिर तुम लोगों को इस न्यू वाले अपडेट में मिलने वाली इस बोट का ड्राइविंग एक्सपीरियंस कैसा लग रहा है? जैसे कि मैंने अपना एक्सपीरियंस ऑलरेडी तुम लोगों को इस वीडियो में बता ही दिया कि आखिर मुझे इस बोट का अपडेट कैसा लगा। एंड अगर तुम लोगों को इस गेम के फ्यूचर अपडेट से रिलेटेड अपना कोई भी ओपिनियन शेयर करना है तो फिर तुम लोग कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन भी दे सकते हो, जिससे कि इस गेम का न्यू वाला अपडेट तुम लोगों को और भी बेहतर देखने को मिल सके कुछ और न्यू न्यू एंड अमेजिंग चीज़ों के साथ। एंड हाँ, इन सारे अपडेट्स में से तुम लोगों का फेवरेट अपडेट कौन सा है, ये चीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलना कि तुम लोगों को इस न्यू वाले अपडेट में डॉग राइडिंग वाला अपडेट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा या फिर पुलिस स्टेशन वाला अपडेट। एंड मेरा तो तुम लोगों को पता ही है बोट का ही अपडेट लगा है।
तो सबसे ज़्यादा मज़ेदार
लेकिन हाँ, हो सकता है तुम में से काफी ज़्यादा लोगों को डायनासोर्स के अपडेट अच्छे लगे हो, वो अटैक मोड वाला अपडेट। ओवरऑल देखा जाए तो सारे अपडेट्स काफी अच्छे थे। एंड हाँ, अगर तुमने अभी तक की अपने Indian bike driving 3D game को अपडेट नहीं किया है तो आई रिकमेंड यू फटाफट से जाके प्ले स्टोर से इस गेम को अपडेट करो। एंड इस वीडियो के अंदर मैंने तुम लोगों को जितनी भी चीजें करके दिखाई हैं उन्हें खुद भी ट्राई करो। एंड अगर तुमने इस वीडियो को थोड़ा सा भी इंजॉय किया है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जो मन करे कर देना। एंड अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।